हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। Jyoti ki vegrasoi में हमेशा की तरह आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं आप सबके साथ करील की सब्जी लेकर आई हूँ। जी हाँ, ये बांस की सब्जी है, बहुत ही टेस्टी लगती है। आज इस मेरी वीडियो को देखने के बाद आप बहुत आसानी से घर में ये सब्जी बना सकते हैं और क्या क्या इसमें मसाले डालते हैं, इसे कैसे पकाया जाता है, मैं आपको पूरा एक्सप्लेन अच्छे से करने वाली हूँ। तो चलिए फिर आज की रेसिपी स्टार्ट करते हैं बिना देरी किए। तो यहाँ पर करेल की सब्जी बनाने के लिए हमने सबसे पहले ले लिया है ये करेल। ये छोटे छोटे बांस हैं, आप देख सकते हैं, बहुत ही छोटे साइज़ के हैं। तो इसे कैसे छील कर कट करना है, सबसे पहले तो आप ये देख लीजिए कैसे हम इसे छील कर कट करने वाले हैं। तो यहाँ पर सबसे पहले मैंने ये देखिए ऊपर के सिरे को कट करके अलग कर दिया, बिल्कुल थोड़ा सा, और सेम उसी तरीके से नीचे के साइड को भी कट करके अलग करेंगे, बिल्कुल थोड़ा सा। ये देखिए इतना बस। अब ना इसे हल्के हल्के छील लेंगे। ये देखिए थोड़ा थोड़ा करके आपको छील लेना है, ज़्यादा नहीं छीलना। बिल्कुल ये बिल्कुल कोमल है, सॉफ्ट है, कड़ा वाला बांस नहीं है, इसलिए मैं बिल्कुल थोड़ा सा इसे छील रही हूँ। अगर आप थोड़ा सा बड़े साइज़ का ये करील लिए हैं, बांस लिए हैं, तो आप उसे अच्छे से छील लीजिएगा, जितना भी आपको कड़ा छिलका लगता हो। ये देखिए मैंने बिल्कुल अच्छे से इसे छील लिया है। सेम इसी तरीके से ना आपको सारे करेल को छील लेना है। ये देखिए इस तरीके से ऊपर के साइड को कट करके मैंने अलग किया और सेम उसी तरीके से ना नीचे के साइड को भी थोड़ा सा कट करके अलग कर दिया। अब इसे वापस से हल्का हल्का छील लेंगे। तो इसकी सब्ज़ी को ना छत्तीसगढ़ में बहुत ज़्यादा खाया जाता है, पसंद किया जाता है, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है। अगर आप नॉनवेज खाते हैं तो इस सब्ज़ी को खाने के बाद ना आप नॉनवेज खाना भूल जाएंगे, इतनी टेस्टी लगती है। तो ये देखिए इस तरीके से एकदम छील लेना है, क्लीन कर लेना है आपको। तो यहाँ पर ना इसी तरीके से मैंने सारे करेल को छील लिया है। अब इसे पानी डाल के दो से तीन बार अच्छे से वॉश कर लेंगे इसे। मैंने यहाँ पर इसे अच्छे से धो लिया। अब एक करेल लेंगे और इस तरीके से कट करेंगे। मैं आपको दिखा दूं कि यहाँ पर मैंने कैसे कट किया है। एक एक इंच के दूरी पे मैंने इसे कट लगाया और उसके बाद एक एक पीस लेकर मैंने बिल्कुल पतली पतली पीसेस में से काटा है। जैसे आलू की भुजिया हम बिल्कुल पतले पीसेस में काटते हैं ना, सेम उस तरीके से समझ लीजिए, वैसे ही आपको कट करना है। ये देखिए इस तरीके से बिल्कुल पतले पतले पीसेस में मैंने यहाँ पर कट किया है। तो यहाँ पर ना पहले मैंने गोल गोल लंबे लंबे टुकड़ों में कट कर लिया, उसके बाद ऐसे पतले पतले पीसेस में कट किए। आपको जैसा आसानी लगे आप कट कर लेना, बस पतले पतले पीसेस में ऐसे मैंने कट किया है, वैसे आपको करना है। तो ये देखिए इस तरीके से सारे करेल को मैंने कट कर लिया। बहुत ही अच्छा, बिल्कुल मुलायम है, इसलिए इसे कट करने में भी कोई दिक्कत नहीं है। तो यहाँ पर मैं बता दूं कि अगर आप थोड़े से भी कड़े साइज़ वाले Bamboo को ले रहे हैं तो आप उसे ना पहले गर्म पानी में दस मिनट उबाल लीजिएगा, उसके बाद बाकी की सब्ज़ी जैसे मैं बनाने वाली हूँ वैसे बनाइएगा। पर मैं बिल्कुल सॉफ्ट वाले बिल्कुल छोटे साइज़ के यहाँ पर करेल को यूज़ कर रही हूँ, इसलिए मैंने इसे नहीं उबाला है। अगर आप चाहें आपके ये जो करेले हैं थोड़े से भी बड़े साइज़ के हैं ना इससे, तो आप इसे पहले उबाल लीजिएगा। मैं आपको दिखा दूँ, ये देखिए ये बिल्कुल अच्छे ताज़े ताज़े एकदम, ये देखिए सॉफ्ट हैं।
मैं आपको इस तरह से तोड़ के दिखा दूँ, ये देखिए। तो इसलिए इसे उबालने की कोई ज़रूरत नहीं है, आप देख लीजिएगा आपने किस टाइप से लिया है वैसा करिएगा। अब यहाँ पर एक कढ़ाई में मैंने दो बड़े चम्मच सरसों का तेल डाला, इसमें डालेंगे आधा छोटा चम्मच जीरा और दो मीडियम साइज़ के प्याज को लंबे साइज़ में मैंने कट करके डाला है। प्याज को ना एक मिनट तक भूनेंगे, थोड़ा सा इसका कलर चेंज होने लगेगा, उतना बहुत ज़्यादा नहीं भूनेंगे, इसे हम बाद में करेल के साथ भूनेंगे। एक मिनट मैंने प्याज को भून लिया, उसके बाद मैंने डाल दिया इसमें करेल को और उसके बाद इसे ना हम अच्छा सा कलर आने तक भूनने वाले हैं। गैस का फ्लेम मीडियम रखेंगे और इसे अच्छे से थोड़ा सा हम भूनते रहेंगे। ये देखिए धीरे धीरे इसका कलर चेंज हो जाएगा, इसलिए गैस का फ्लेम आपको मीडियम रखना है। इसका कलर चेंज हो चुका है देखिए। तो अब इसमें मैं डालेंगे यहाँ पर जो मैंने मसाला तैयार किया है, लहसुन, अदरक और हरी मिर्च को मैंने मिक्सर में ग्राइंड करके लिया है। अब इसमें थोड़ी सी हल्दी पाउडर, एक छोटे चम्मच लाल मिर्च पाउडर डालेंगे। हरी मिर्च का भी मैंने यूज़ किया है, इसलिए लाल मिर्च थोड़ा सा ही डाल रही हूँ। एक छोटा चम्मच धनिया पाउडर और स्वाद अनुसार नमक डालेंगे। अब इन सबको ना अच्छे से मिक्स करेंगे, सारे मसालों के साथ भी करेले को अच्छे से भूनेंगे। आपको कितना तीखा पसंद है, आपको कितना नमक पसंद है, ये सब तो आप अपने स्वाद के अनुसार ही डालिएगा। और मसाले भी जितनी क्वांटिटी में आप बना रहे हैं, यहाँ पर ना मैंने एक पाव karil ki sabji बनाई है, उस हिसाब से मैंने लिया है। तो यहाँ पर मसालों और करेल को मैंने भून लिया, उसके बाद इसमें डालेंगे टमाटर। तो मैंने यहाँ पर दो बड़े साइज़ के टमाटर को बारीक कट करके डाला है। ढक कर पकने देंगे। दस मिनट हो चुके हैं, वापस से इसे अच्छे से भून लेंगे। ये देखिए इस तरीके से। अब इसमें एक छोटा चम्मच गरम मसाला डालेंगे। अब यहाँ पर थोड़ा सा पानी डालेंगे। तो यहाँ पर जिस जार में मैंने मिर्ची, लहसुन, अदरक पीसा था ना, उस जार में लेकर थोड़ा सा पानी ले लिया और इसमें डाल दिया। अब इसे वापस से अच्छे से मिक्स करेंगे और वापस से 10 से 15 मिनट के लिए लो फ्लेम पे पकने देंगे। तो यहाँ पर मैंने 15 मिनट इसे और पका लिया। अब इसे हम अच्छे से भूनेंगे। अब इसे ढककर पकाना नहीं है, बस इसे अच्छे से भूनना है, क्योंकि यहाँ पर ना ये पक चुके हैं। अब इसे बस भूनना है। इसकी सूखी सब्ज़ी हम तैयार कर रहे हैं। ये देखिए इसका कलर ना बहुत ही अच्छा आ चुका है, मसाले भी सारे रेड जैसे दिख रहे हैं और ये जो करेले वो भी अच्छे से भून चुकी है। तो अब इसमें लास्ट में आप चाहें तो बारीक कटी हुई धनिया पत्ती डाल सकते हैं, मैंने यहाँ पर नहीं डाला है इसमें। तो ये देखिए हमारी सब्ज़ी बिल्कुल अच्छे से रेडी है, देख सकते हैं कितना यम्मी दिख रहा है। तो आज की karil ki sabji देख सकते हैं कितने यम्मी तरीके से मैंने बनाया है, बहुत ही इजी तरीके से बताया आपको। तो आप इसे रोटी चावल किसी के साथ भी खाइए, बहुत ही टेस्टी लगती है। मुझे तो ज़्यादा ये रोटी के साथ ज़्यादा पसंद आती है। तो आज की रेसिपी कंप्लीट होती है। अगर आपको आज की karil ki sabji की रेसिपी पसंद नहीं हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक कीजिए, नया तो सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को भी ज़रूर प्रेस कीजिएगा ताकि जब भी कोई ऐसी नई वीडियो डालूँ तो सबसे पहले नोटिफिकेशन आपके पास पहुँचे।